संसद में सुरक्षा चूक के चलते लगातार विपक्षी दल के सांसद हंगामा कर रहे हैं, जिन पर आज कार्यवाही करते हुए उन्हें सस्पेंड कर दिया गया। संसद के शीतकालीन सत्र के 11वें दिन आज 18 दिसंबर को दोनों सदनों से 78 सांसद सस्पेंड किए गए हैं। असल में संसद में सुरक्षा चूक के मसले पर लोकसभा में लगातार चौथे दिन हंगामा हुआ। लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने 33 सांसदों को सस्पेंड कर दिया। इनमें नेता अधीर रंजन चौधरी समेत कांग्रेस के 11 सांसद, तृणमूल कांग्रेस के 9, डीएमके के 9 और 4 अन्य दलों के सांसद शामिल हैं। इसके बाद राज्यसभा में भी हंगामा हुआ। इसके चलते सभापति जगदीप धनखड़ ने 45 विपक्षी सांसदों को पूरे सत्र के लिए 22 दिसंबर तक निलंबित कर दिया। इससे पहले 14 दिसंबर को लोकसभा से 13 सांसद निलंबित किए गए थे। इनमें कांग्रेस के 9, सीपीआई के 2, डीएमके और सीपीआई के एक-एक सांसद थे। इनके अलावा राज्यसभा सांसद डेरेक ओब्रायन को भी 14 दिसंबर को सस्पेंड किया गया था। शीतकालीन सत्र से अब तक कुल मिलाकर 92 सांसदों को सस्पेंड किया जा चुका है। राज्यसभा में सांसदों की संख्या 245 है। इसमें भाजपा और उसके सहयोगी दलों के 105, इंडिया के 64 और अन्य 76 हैं। इनमें से विपक्ष के 46 सांसद पूरे सेशन के लिए सस्पेंड कर दिया गया है। वहीं लोकसभा में इस समय सांसदों की संख्या 538 है। इसमें एनडीए के 229, इंडिया के 142 और अन्य दलों के 67 सांसद हैं। इनमें से 46 सांसद पूरे सत्र के लिए सस्पेंड हो चुके हैं। गुजरात के नर्मदा जिला के एकता नगर के statue of unity परिसर में गुजरात को साहसिक पर्यटन क्षेत्र में अग्रसर बनाने के लिए प्रवासन निगम द्वारा 770 करोड़ के MOU साइन किए गए। गुजरात के नर्मदा जिले के एकता नगर में स्थित statue of unity परिसर में गुजरात प्रवासन निगम और adventure tour operators association of India के संयुक्त उपक्रम में आयोजित 15वीं वार्षिक सभा में प्रवासन, वन और पर्यावरण मंत्री मुट्ठू भाई बेरा की उपस्थिति में राज्य के प्रवासन क्षेत्र में विकास के लिए 770 करोड़ के कुल 10 MOU साइन किए गए। जिला में इन्वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, 4 स्टार रिजॉर्ट, कॉन्फ्रेंस एरिया जैसे नए आयामों के निर्माण से आदिवासियों को रोजगार मिलेगा। गांधीनगर में 400 करोड़ के खर्चे से मनोरंजन जोन और कल्चर थीम पार्क के निर्माण से 1100 लोगों को रोजगार प्राप्त होगा। वहीं गिर सोमनाथ प्रवचन धाम में फिल्मों की शूटिंग के लिए 100 करोड़ का खर्च किया जाएगा, जिसके चलते 2000 से अधिक लोगों को रोजगार के मौके मिलेंगे। वहीं कच्छ पर्यटन स्थल में फिल्म की शूटिंग के लिए 125 करोड़ के खर्च किए गए हैं। इसके चलते लगभग 500 नागरिकों को रोजगार उपलब्ध हो सकेगा।
ગુજરાતમાં ખૂબ સારા જે ટુરિસ્ટ સ્થળો છે, પ્રવાસન સ્થળો છે, એ પ્રવાસન સ્થળોમાં આ બધા પ્રકારની જે આજે MOU થયા છે અને અલગ અલગ સ્થળો ઉપર અહીંયા અલગ અલગ પ્રકારના એડવેન્ચર નો વ્યવસાય માટે આ અલગ જે સ્થળો છે એમાં પહેલાં જઈને આવ્યા, જોઈને આવ્યા છે, પછી આ કાર્યક્રમમાં આવ્યા છે. એટલે ઘણા બધા રાજ્યમાંથી જે આ પ્રકારના એડવેન્ચર ટુરિસ્ટ માટેનું જે કામ કરે છે એને આપણા ગુજરાતના અલગ અલગ સ્થળો ઉપર એ પોતે આવશે અને એના કારણે ત્યાં જે આવેલા પ્રવાસીઓ છે એને આ બધી જ પ્રકારની રાઇડ્સ છે એ ત્યાં એની સુવિધા મળશે અને એના કારણે આવનારા દિવસોમાં પ્રવાસીઓની હજુ પણ વધારે ખૂબ વધારો થશે અને સ્થાનિક ગુજરાતના લોકોને રોજગારીમાં પણ વધારો થશે.
Maharaja Sayajirao Gaekwad यूनिवर्सिटी vadodara की ये यूनिवर्सिटी देश विदेश में मशहूर है और हमेशा ही अपनी शिक्षा पद्धति के लिए जानी जाती है। और एमएस यूनिवर्सिटी की शिक्षा पद्धति को ध्यान में रखते हुए ही UGC ने NEP यानी कि नई एजुकेशन पॉलिसी के तहत एमएस यूनिवर्सिटी पर एक बड़ी जिम्मेदारी डाली है। मातृभाषा में जो पाठ्य पुस्तक है उसे कन्वर्ट करने की जिम्मेदारी एमएस यूनिवर्सिटी को दी गई है। 10 यूनिवर्सिटी के वीसी को इसमें शामिल किया गया है। गुजराती संवर्धन कमेटी बनाई गई है जिसमें मातृभाषा में पाठ्यपुस्तकों को ट्रांसलेट किया जाएगा, पाठ्यपुस्तकों को रूपांतरित किया जाएगा। एमएस यूनिवर्सिटी इसमें बड़ी भूमिका निभाने वाली है। एमएस यूनिवर्सिटी वैसे ही vadodara शहर की आन बान और शान मानी जाती है। vadodara के ज्यादातर लोग एमएस यूनिवर्सिटी से किसी ना किसी रूप में जुड़े हुए हैं। ऐसे में यूनिवर्सिटी की ये उपलब्धि आने वाले समय में और अच्छे छात्रों को मातृभाषा में तैयार करने में सहाय रूप होगी। गुजरात का vadodara शहर ऐतिहासिक महाराजा सयाजीराव गायकवाड़ यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। महाराजा के समय की इस यूनिवर्सिटी की जो देन है, जिसकी शाख ना सिर्फ देश में विदेशों में भी उतनी ही मशहूर है। देश विदेश से यहाँ छात्र पढ़ाई के लिए आते हैं और हमेशा ही एमएस यूनिवर्सिटी का नाम ऊंचा करते हैं। एमएस यूनिवर्सिटी के इतिहास में एक नया पन्ना जुड़ने जा रहा है। UGC के तहत जो नई शिक्षा पद्धति लागू होने जा रही है उसमें मातृभाषा पर काफी जोर दिया गया है और मातृभाषा के पाठ्यपुस्तक बनाने की जिम्मेदारी vadodara की एमएस यूनिवर्सिटी को सरकार ने सौंपी है। और इसी पर बातचीत करने के लिए एमएस यूनिवर्सिटी के पीआरओ लकुलेश त्रिवेदी हमारे साथ हैं। सर, ये किस तरीके की जिम्मेदारी एमएस यूनिवर्सिटी को सौंपी गई है?
सबसे बड़ी बात यह है कि, अ, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 जो केंद्र सरकार ने लागू की है, उसके तहत बेसिक जो है वो बेसिक के अंदर, अ, जो सबसे बड़ी बात है कि मातृभाषा में शिक्षण, जो उस पॉलिसी के तहत यह माना गया है, कहीं भी स-, सारे, अ, रिसर्च के आधार पे ये पॉलिसी डिज़ाइन हुई है कि मातृभाषा में शिक्षण देने से बच्चा, अ, जो ग्रास्पिंग पावर है उसका बढ़ता है, वो अच्छी तरीके से शिक्षा ले सकता है, यह मानना है। तो इसके तहत ही UGC ने पूरे भारतवर्ष में, अ, स्टेट वाइज ऐसे, अ, जो उनकी रीजनल लैंग्वेज है, रीजनल लैंग्वेज के लिए कोऑर्डिनेशन की एक कमेटी बनाई हुई थी।
जिसको मातृभाषा संवर्धन समिति इस प्रकार से नाम दिया गया है। और गुजरात में गुजराती भाषा जो है, जो गुजराती लोगों की मातृभाषा है, इसके अंदर जो भी काम करना है, जो विषय इसके अंदर है, ताकि सारे पाठ्यक्रम को गुजराती में ट्रांसफ़र ट्रांसलेट किया जाए, जो रेफरेंस बुक्स वगैरह है उसमें से भी गुजराती में उसका अनुवाद हो। यह जो जिम्मेदारी है, ये गुजराती में करने की जो जिम्मेदारी है वो एमएस यूनिवर्सिटी के सिर पे दी गई हुई है।
सर, एमएस यूनिवर्सिटी किस तरह इस जिम्मेदारी को निभाएंगी, किस तरीके से प्लानिंग है, कौन सी कमेटी बनेगी, कौन-कौन इस पर काम करेगा और किस तरह से काम करेगा?
ऐसे देखा जाए तो ये बहुत ही बड़ा सा वाइड सब्जेक्ट है, उसको देखते हुए ही UGC ने भी रेकमेंड किया था और साथ में university, MS university as a nodal university तरीके में काम करेगी। उसके साथ गुजरात की 10 यूनिवर्सिटी और उनके वाइस चांसलर्स को भी साथ में जोड़ा गया है। एमएस यूनिवर्सिटी के vice vice chancellor professor Vijay Kumar Srivastava sir ji जो है वो उनके नोडल ऑफिसर रहेंगे। उनके साथ central university, Kutch university, SP university, इस प्रकार से कुल 10 यूनिवर्सिटी है अलग-अलग, उनके वाइस चांसलर्स की एक कमेटी फॉर्म होगी। ये कमेटी भी फॉर्म हो चुकी है। इनकी मीटिंग होने के बाद अलग-अलग विषयों पे हर एक को टास्क दिया जाएगा। जैसे कहीं पे इंजीनियरिंग है, मेडिकल है, फार्मेसी है, ये सभी प्रकार के कोर्सेज जो है, सिलेबस है या उसके जो कोर्सेज है उसको गुजराती में डिज़ाइन करना, यह एक्टिविटी शुरू होगी।
अ, सर, क्या कोई टाइमलाइन दी गई है, क्योंकि अ, नई शिक्षा पद्धति तो अब लागू की ही जा रही है, क्या कुछ ड्यूरेशन दिया गया है कि इतने वक्त में अ, आपको ये कंप्लीट करके देना है काम?
टाइम फ्रेम की जब तक जहाँ तक बात है तो ऐसी कोई टाइम फ्रेम UGC की ओर से तो दी नहीं गई है, परंतु अ, हमारे अ, जिनके लीडरशिप में ये कमेटी बनी हुई है, honourable vice chancellor sir Vijay Kumar Srivastava sir ji, उनका यह बहुत स्पष्ट मानना है, जैसे एमएस यूनि भी नई एजुकेशन पॉलिसी इम्प्लीमेंटेशन में अग्रसर रही है। हर एक आयाम में जिस प्रकार से पहले ही हमने वह NEP को लागू किया है, वह देखते हुए ही UGC ने हमको ये टास्क एक और असाइन किया है ताकि यह जल्दी से जल्द इसको ख़त्म किया जाए। और हम ऐसी आशा रख सकते हैं कि नेक्स्ट एकेडमिक ईयर तक ये सब तैयार हो सके।
अ, आप कितना ज़रूरी मानते हैं मातृभाषा में बच्चों को पढ़ाए जाने को?
विद्यार्थी को हर एक भाषा का ज्ञान होना चाहिए, ये आवकार्य है, परंतु जो मातृभाषा है, जो मातृभाषा ही इसीलिए कहा जाता है कि जो दिल से निकलती है, जो दिल से निकलती है तो दिमाग में जल्द जाती है, ये एक सीधी सी बात है। तो मातृभाषा के शिक्षण से जो आज तक इसका जो मैं बेसिक इसका देखने जाए तो ऐसा है कि जहाँ पे आज तक हम कहीं ना कहीं रिसर्च के उस दौर में जब पूरी दुनिया रिसर्च और इनोवेशन में आगे बढ़ रही है, तब हमारी केंद्र सरकार और राज्य सरकार रिसर्च और इनोवेशन के लिए इतना सारा एक्सपेंडिचर कर रही है, स्पेंड कर रही है, तो उसमें ये मातृभाषा के शिक्षण से उसको विद्यार्थी को हर एक पासा वो उसके दिल से लेके दिमाग तक पहुंचेगा। और उसकी वजह से मैं ये मान रहा हूँ कि भारत को जो कल ही शायद हमारे बड़ा प्रधान जी ने कहा है कि नेक्स्ट उसमें हम तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे, तो वो इससे बहुत ही ज़्यादा शायद हेल्प मिलेगी उसमें।
मातृभाषा यानी माँ की भाषा, जो बच्चा बचपन से बोलता है, लेकिन अब ऐसी सिचुएशन आ गई है कि गुजराती परिवारों में भी बच्चे हैं ना, गुजराती पढ़ना नहीं जानते हैं। बोलना थोड़ा बहुत ज़रूर जानते हैं, लेकिन गुजराती पढ़ना लिखना बच्चों को नहीं आता है। खासकर अगर मैं गुजरात की बात करूँ, देश भर में शायद यही हाल है कि अंग्रेज़ी माध्यम की स्कूल इतनी ज़्यादा हैं, हर पेरेंट अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना चाहते हैं और ऐसे में मातृभाषा कहीं ना कहीं पीछे छूट रही है। UGC की ओर से नई शिक्षा पद्धति के तहत ये एक बहुत उम्दा पहल की गई है और उसमें एमएस यूनिवर्सिटी को जोड़ा गया है, जो vadodara शहर के लिए गौरव की बात है। आशा करते हैं कि आने वाली पीढ़ी हमेशा मातृभाषा सीखे, पढ़े और मातृभाषा में पढ़ लिख कर इस देश को आगे ले जाए। सहयोगी भरत राजपूत के साथ मयूरिका, VNM TV के लिए। गुजरात का vadodara शहर ऐतिहासिक नगरी होने के साथ साथ धार्मिक नगरी भी है। यहाँ धार्मिक परंपराओं को साल दर साल एक ही तरीके से निभाया जाता है। vadodara में महाराष्ट्रियन समाज सालों से बसता आया है और महाराष्ट्रियन समाज की परंपरा भी यहाँ सालों से कायम है। उन्हीं में से एक है khandoba भगवान का विवाह। khandoba मानसा देवी के साथ विवाह करते हैं और चंपा षष्ठी के दिन ये विवाह होता है, जिसके चलते khandoba मंदिर में भाविक भक्तों की भीड़ है। khandoba मंदिर सालों पुराना vadodara का ऐतिहासिक मंदिर और यहाँ सालों से महाराष्ट्रियन समाज के लोग khandoba भगवान की पूजा अर्चना करते आए हैं। बोलाई माता के मंदिर से भगवान की बारात निकलती है और मानसा देवी के साथ उनका विवाह होता है, जिसके लिए महाराष्ट्रियन समाज हर साल धार्मिक आयोजन करता है। चंपा षष्ठी महोत्सव पर हर साल भगवान khandoba की शादी होती है और कल शाम यहाँ हल्दी की पारंपरिक विधि भी महाराष्ट्रियन समाज ने निभाई है।
vadodara में गायकवाड़ परिवार द्वारा देवस्थान ट्रस्ट संचालित कई मंदिर है, उन्हीं में से एक मंदिर ये भी है khandoba मंदिर, जहां सालों से पारंपरिक रूप से भगवान khandoba की पूजा अर्चना होती आई है और शादी समारोह में भी गायकवाड़ परिवार हमेशा ही यहाँ शामिल होता है। चंपा षष्ठी महोत्सव पर हर बार भगवान khandoba के शादी समारोह में महाराष्ट्रियन समाज vadodara में जो भी बसता है उत्साह के साथ शामिल होता है। अ, क्या है, क्या इस महत्व क्या है इस पूरे दिवस का और khandoba के विवाह का महाराष्ट्रियन समाज के लिए?
हाँ, khandoba जी का विवाह होता है उसके दिन, मतलब पहले जैसे अपन पीठी लगाते हैं, भगवान की पूजा अर्चा करते हैं, जैसे सात दिन हमारे घर में शादी होती है तो जैसे अनेक विधियां करते हैं उसी टाइप khandoba जी के शादी के पहले ऐसी विधियां होती है। कल पीठी हुई, परसों अनेक पूजा अलग अलग सी हुई, आज उनकी शादी है म्हालसा माता के साथ। khandoba जी एक तो, अ, महादेव जी का ही अवतार है तो, और पार्वती माता मतलब म्हालसाई माता का अवतार है, तो उनकी शादी हुई है। और बानाई माता जो उनकी, अ, प्रेमिका थी ऐसे कहा जाता है, टिप्स होते थे वो चराने आती थी, वो एक्चुअली में पार्वती माता का ही रूप है। हाँ, तो उनसे शादी की इच्छा रखी थी पार्वती माता ने, तो ऐसे महादेव जी तो हाथ में आने वाले नहीं थे, तो उन्होंने ये रूप धारण किया। फिर महादेव जी उनके, अ, जो मतलब पूजा में बहुत प्रसन्न हो गए, फिर उनको उन्होंने, अ, आशीर्वाद भी दिया और उनका असली रूप भी प्रकट किया। फिर उनकी, अ, मतलब प्रेम हो गया, फिर वो शादी करके लेके गए बानाई जी को भी, और म्हालसा माता का भी आज मतलब उनसे विवाह हुआ था। वो दिन है चंपा षष्ठी। हम मराठियों में ये बहुत बड़ा मतलब हमारा कुल दैवत है ये। कोई भी मराठी ले लो आप, ऐसे नहीं कि भाई ये कास्ट का है वो कास्ट का है, ऐसा नहीं है। कोई भी मराठी ले लो, हमारा मूल कुल दैवत ये है। तो उनकी आज मतलब हमारे लिए बहुत बड़ा दिन है। सब इच्छाएं हमारी पूरी होती है मल्हार जी के सामने। उनका एक, अ, जय जयकार होता है, येळकोट येळकोट जय मल्हार, येळकोट येळकोट जय मल्हार, सदानंदाचा येळकोट, सदानंदाचा येळकोट। ये मतलब उनके, उनको प्रसन्न करने के लिए ये मंत्र बोला जाता है, उनका जय जयकार होता है इसी से। आज यहाँ पे बहुत बड़ी शादी होने वाली है उनकी, बहुत बड़ी, अ, बारात निकलेगी। अ, इधर एक और एक मंदिर है, वहाँ से बोलाई माता का, वहाँ से, अ, बारात आएगी।
और यहाँ पे शादी रहेगी। यहाँ पे आपने देखा होगा मंडप सजाया हुआ है, रिसेप्शन की भी तैयारी है, सब कुछ मतलब अपनी सेम शादी जैसा ही सब माहौल होता है।
vadodara में भगवान नरसिंह जी की शादी होती है। vadodara में हर एक भगवान की अलग-अलग परंपरा, उसी परंपरा के साथ शादी होती है और वैसे ही शिव पार्वती का स्वरूप khandoba भगवान और मानसा देवी की शादी भी होती है और महाराष्ट्रियन समाज इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता है और सुख समृद्धि की कामना करता है।
भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने statue of unity का दौरा किया। भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर शक्तिकांत दास ने एकता नगर स्थित statue of unity के परिसर से सरदार वल्लभ भाई पटेल की विश्व की सबसे विराट प्रतिमा को निहार कर भव्यता का अनुभव किया। उन्होंने statue of unity की व्यूइंग गैलरी यानी कि सरदार पटेल के हृदय से विंध्याचल सतपुड़ा गिरिमाला के प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद लिया। सरदार पटेल के जीवन पर आधारित फिल्म देखने के बाद उन्होंने नोटबुक में अपने प्रतिभाओं को साझा करते हुए लिखा कि मैं भाग्यशाली हूं कि मुझे यहां आने का मौका मिला। सरदार पटेल को समर्पित विश्व की सबसे विराट प्रतिमा देश के युवाओं को प्रेरित और एकत्रित करने में सहायक होगी। युवाओं में ऊर्जा और उत्साह का संचार होगा। गाइड जुबिन गमीरे द्वारा गवर्नर को statue of unity के बारे में जानकारी दी गई। जिला विकास अधिकारी अंकित पन्नू और कलेक्टर गोपाल बामनिया द्वारा गवर्नर को स्मृति चिन्ह भेंट किया गया।
It's a fitting tribute of the nation to the great leader and inspiration that Sardar Patel was. Truly the Iron Man of India, contributed hugely to the unity of India, to the progress of India.